hello friends, main Hun Arti और आप देख रहे हैं मेरा channel Arti lal ki duniya. आज हम बहुत ही जल्दी और आसान तरीके से बन जाने वाली रेसिपी बनाएंगे और ये रेसिपी हम अपने ज़्यादा पके हुए केलों से बनाएंगे, जो हमारे घर में कभी भी केले आ जाते हैं और वो ज़्यादा पक जाते हैं तो हम उन केलों को खा नहीं पाते। तो आज उन्हीं केलों से बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाएंगे। ये है pancake और इसे हम एगलेस बनाएंगे, जो कि बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है। तो चलिए आइए हम वीडियो शुरू करते हैं।
इसके लिए सबसे हम पहले पके हुए केले ले लेंगे। यहाँ मैंने दो पके केले लिए हैं और इसको मैंने टुकड़ों में तोड़कर मिक्सी जार में डाल दिया है। और इसके साथ ही हम इसमें आधा कप के करीब चीनी डाल देंगे और इसको हम एक बार ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए मेरा पेस्ट तैयार है और अब हम इसे एक बोल में पलट लेंगे और अब हम इसमें आधा कप के करीब मैदा डाल देंगे। आप चाहें तो आटा भी ले सकती हैं। और इसमें आधा कप ही हम दूध डाल देंगे। दूध हम मैदे की क्वांटिटी के हिसाब से ही डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसे हम ऐसे मिक्स करेंगे जिससे कोई लम्स ना हो और अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अब इसमें हम एक चम्मच के करीब ऑयल या बटर डाल लेंगे, मेल्टेड बटर। और फिर अब हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे आधे टीस्पून के करीब और वन फोर्थ टीस्पून के करीब ही हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे और सब तीनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पर इसे हमें ओवरबीट नहीं करना है, बस हल्का सा मिक्स करना है। और अब हमारा बैटर तैयार है। अब चलिए आइए हम pancake बनाते हैं। यहाँ मैंने अपने पैन को चढ़ा दिया है गर्म होने और इसमें एक ड्रॉप के करीब ऑयल डालकर अच्छे से उसे फैला लेंगे। और अब हम इस पर अपने बैटर को डालेंगे और इसे हमें छोटे-छोटे pancake के आकार में डाल लेना है और फैलाते हुए अब इसे हम ढककर थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। और एक साइड से जब ये पक जाएगा तो इसमें बबल्स निकल जाएंगे। और ये देखिए हमारा pancake एक साइड से बन चुका है। अब इसे हम पलट लेंगे और ये देखिए बहुत ही अच्छा एक साइड से बनकर तैयार है। अब इस पे हम ऊपर से थोड़ा सा बटर लगा देंगे और ये देखिए थोड़ी देर के लिए फिर से हम इसे ढक देंगे। और अब हमारा pancake पूरी तरह से बनकर तैयार है। तो चलिए आइए अब हम इसे सर्व करते हैं। पहले से मैंने थोड़े से pancake बनाकर रख लिए थे।
तो ये देखिए मैंने अपने pancake को अंगूर, केले और हर्शीज सिरप के साथ अच्छे से सजा लिया है, जिसे देखते ही बच्चे तुरंत मांगेंगे खाने के लिए। ये खाने में सच में बहुत टेस्टी होता है और बहुत हेल्दी भी होता है। तो जब कभी भी बच्चों को खाने का मन करे कुछ भी अलग से, तो इसे बनाकर ज़रूर खिलाएं। और ये खाने में बहुत अच्छा और बनाने में बहुत ही आसान होता है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर और कमेंट करें। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मेरी आसान सी रेसिपी कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।